रुद्दरनाथ बुल यानि की रुद्दरनाथ बलड लाइन से है ये सोमनाथ बुल की बेटी है सोमनाथ सभी सातियों आसवागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल भारतिया पसुपालन मंच्वे आप जो एक कैमरे के सामने गउमाता देख पा रहे हैं वही वीड और ये देखें वही ये वही गउमाता है जिसके लंपी हो चुका था अभी कुछ कुछ ये देखें वही जैसे इस तरह के दाने से इसके रहते हैं यहां पे भी है ये देखें नहीं तो पहले बहुत ज्यादा यहांके बिलकुल लंपी था भी यहां से कवर होगे बाला अंप का साइज देखें भी बिल्कुल कट वाला अंप है बहुत बड़ा अंप है और इसकी वीडियो में आप लोगों को उमर भी बताएंगे उससे पहले आप लोग यह देखें भी कहते हैं ना कि अरियाना नसल में काली आखें होनी चाहिए हैं अंप देखें भी कितना अच्छा अंप है और यह इसके टेट स्पेसिंग देखें भी बिल्कुल अलग-अलग धन है और मैं आप लोगों को बता दूँ यह बच्छडी डेड़ साल की बच्छडी है और इस बच्छडी का नाम भई हमने बारती रख्या है बारती को उमाता यह देखें भई लंपी में बिल्कुल बहुत ज्यादा कमजोर होगी थी बच्छडी अब ही 15 दिन से ही कुछ 15-20 दिन से ही रिक्क वरी पर थोड़ी सी आई है जो कि थोड़ी बहुत अरियान वी बाश्या में कि भी मोटी होई है बहुत ज्यादा कमजोर होगी थी क्योंकि लंपी इसको जो था वो थोड़ा सा अलग ही तरीके का था बिल्कुल इतनी मोटी-मोटी गठो वड़ा लंपी था इसको कौन सी बलड़ायन से हैं बहुत जबरदस्ट बलड़ायन की बचड़ी है वह ये जो अपना फैवरेट नंदी महाराज बोडेनाथ जिनको प्यार से बोलते हैं रुद्दरनाथ बुल अर्याना नसल का वो इरा जिसकी टोप के रजल्टारे हैं बई जो गोलू एलावत बाई हैं खरकडागाउं से उनके पास है और उसका जो छोटा बाई है शोमनाथ है यह सोमनाथ बुल की बेटी है सोमनाथ बुल जो अभी डिएफफे मेले में चैंपियन बना था जो आल फिलाल सनी शर्मा भाई है अपने करोली गाउं से रिवाडी डिस्टिक में उनकी गोवसाला में और वो भी बहुत अच्छे गोवसेवक हैं वो बाई भी तो भई उ साल की मत त्र मतंदेज साल का ये बचडी है विया और फेस क्वाल्टी देख कहें वह बचडी की बहुत अच्छी ये देखें वह और कभी मोका लगा तो ठोड़ा सा भी विद्धी के वजए से नीले किलर में आई हुई है जब अभी 10-15 दिन में इसका कलर वाइट हो जाएगा तो और भी प्यारी लगेगी बचडी भई फिर आप लोगों को आगे वीडियो में और भी बताएंगे और अच्छे शे वीडियो बना के दिखाएंगे आज इतनी ही वीडियो आप लोगों को दिखा रहे हैं